नमस्कार मित्रों, 27 अक्टूबर को sajini shinde ka viral video नाम से एक फिल्म थिएटर्स में रिलीज की गई है। जितना बड़ा इस फिल्म का शीर्षक है उसकी तुलना में फिल्म बहुत छोटी है, दो घंटे से भी कम की है। पर इतना बड़ा टाइटल क्यों रखा गया ये समझ से परे है। मिखिल घोष के निर्देशन में बनी इस फिल्म में Bhagyashree, radhikamadan और निमरत कौर मुख्य भूमिका में देखने को मिल रही हैं। मित्रों, यह फिल्म भी कहीं ना कहीं तथाकथित फेमिनिज्म अर्थात नारीवाद को छूती हुई दिखती है और जैसा प्रपंच आजकल की अधिकतर फिल्मों में दिखाया जाता है ऐसा ही कुछ इसमें भी है। यदि थोड़ी सी कहानी बताऊं आपको तो सजनी शिंदे नाम की एक टीचर अपनी दो अन्य मित्र महिला टीचर्स के साथ सिंगापुर जाती है। वहां पर वो एक स्ट्रिप क्लब में जाती है और नृत्य करती है। ये स्ट्रिप क्लब वो जगह है जहां अश्लीलतापूर्ण नृत्य किए जाते हैं। शरीर के अधिकांश कपड़े उतार कर मस्ती में झूमते हैं लोग। तो ऐसे ही क्लब में सजनी आती है और सैंडविच डांस करती है। ये डांस भी विचित्र है। जैसे सैंडविच में दो ब्रेड के बीच में मक्खन या जेली आदि दबी रहती है, उसी तरह से जब एक स्त्री दो पुरुषों के बीच मक्खन या जेली की भांति फंसकर नृत्य करे तो वो बन गया सैंडविच नृत्य। एक तो स्ट्रिप क्लब अर्थात अर्धनग्न अवस्था, ऊपर से सैंडविच नृत्य। अब कोई शिक्षक हो या शिक्षिका, कोई भी इस प्रकार से अश्लीलता में लिप्त पाया जाएगा तो उसकी आलोचना तो होगी, और यही होता है। सजनी की एक मित्र से ही भूलवश ये वीडियो सोशल मीडिया पर चला जाता है और देखते ही देखते वायरल हो जाता है। अब उसके परिवार से लेकर समाज और स्कूल तक में उसकी कटु आलोचना होती है, यहाँ तक कि स्कूल से उसे सस्पेंड भी कर दिया जाता है। अब यहाँ पर यदि फिल्म मेकर्स स्त्री और पुरुष की बहस में ना जाते, वो झूठा नारीवाद न फैलाकर इस प्रश्न को उठाते कि क्या टीचर्स का कोई व्यक्तिगत जीवन होता है या नहीं, क्या कोई शिक्षक चाहे पुरुष हो या स्त्री, यदि वो अपने जीवन में कुछ भी करता है तो समाज को उसकी आलोचना करने का अधिकार है या नहीं। यदि इन प्रश्नों पर चर्चा होती तो मैं फिल्म की आलोचना नहीं करता, लेकिन यहाँ पर यह दर्शाने का प्रयास किया गया है कि वो महिला शिक्षिका थी, फीमेल टीचर थी, इसीलिए ये पितृसत्तात्मक समाज उस पर टूट पड़ा। यदि कोई पुरुष होता तो संभवतः उसे कोई कुछ नहीं कहता, जबकि वास्तविकता इससे कोसों दूर है। ऐसा कांड करते हुए कोई मेल टीचर का भी वीडियो वायरल होता तो उसकी भी इसी प्रकार से आलोचना होती, उसे भी लोग हेय दृष्टि से देखते कि ये एक शिक्षक है, अश्लीलता में डूबा हुआ यह व्यक्ति क्या शिक्षा देगा बच्चों को, यही कहते लोग। समाज इसी प्रकार से उसकी भी आलोचना करता और ये सत्य है। लेकिन फिल्म मेकर्स को एजेंडा चलाना था तो उन्होंने अपने अनुसार दिखा दिया।
हालांकि फिल्म का एक पॉजिटिव पॉइंट मुझे ये लगा कि इससे सोशल मीडिया के दुष्प्रभावों को भी दिखाने का प्रयास किया गया है। किस प्रकार इंटरनेट की दुनिया में आपकी ज़रा सी भी लापरवाही आपका जीवन नष्ट कर सकती है, इसीलिए बहुत सावधानी के साथ इसका प्रयोग करने की आवश्यकता है, क्योंकि एक बार नेट पर कुछ आ गया फिर उसे मिटाना असंभव हो जाता है। मित्रों, अब जब सजनी की उसके वीडियो को लेकर इतनी कटु आलोचना होती है तो वो आत्महत्या का निर्णय लेती है। अपने पिता और होने वाले पति को इसका उत्तरदायी बताते हुए सुसाइड नोट लिखती है। फिर वो अदृश्य हो जाती है। अब उसने आत्महत्या की है या नहीं, वो जीवित है या मृत, और यदि जीवित है तो कहाँ है, इन बातों को रहस्य बनाकर रखा गया है और फिल्म के अंत में इसका रहस्योद्घाटन होता है। और मैं यहाँ पर कुछ भी इस बताकर आपके फिल्म देखने के अनुभव को खराब नहीं करना चाहता, इसीलिए जब आप ये फिल्म देखें तभी इसके बारे में जानें। बाकी सजनी के जीवन से जुड़ी ये घटनाएं, उसको लेकर जो खोजबीन चलती है, ये ही है फिल्म की कहानी। यदि हम एजेंडे को इग्नोर करके केवल फिल्म देखें तो फिल्म इतनी निराशाजनक भी नहीं है। सजनी को लेकर हुई इन्वेस्टिगेशन और फिल्म का क्लाइमैक्स आपको अच्छा लगेगा, ये आपको अपने साथ बांध कर रखेगा। तो यदि आपके पास समय है तो आप इसे अवश्य देख सकते हैं। मैं sajini shinde ka viral video इस फिल्म को 10 में से 6 सितारे दूंगा। यदि आपने ये फिल्म देख ली है तो आपका क्या अनुभव रहा फिल्म देखने को लेकर, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।